REWA जिले में आए दिन लूट चोरी की घटनाएं घटित हो रही हैं। बदमाश दिन दहाड़े जहां लूट चोरी की वारदातों को अंजाम दे रहे हैं, वहीं अंधेरा होते ही इनका खौफ छा जाता है। जिले में 24 घंटे के अंदर दो लूट की घटनाओं ने फिर पुलिस को परेशानी पर जोर डाल दिया है। समान थाना क्षेत्र के समान नाके के पास जहां वृद्ध के साथ मोबाइल और नकदी की लूट हुई है, वहीं रायपुर कर्चुलियान थाना क्षेत्र अंतर्गत फोर व्हील वाहन सवार बदमाशों ने मोबाइल पर्स में रखे नकदी और कुछ जरूरी दस्तावेज छीन कर रफू चक्कर हो गए। दोनों मामलों का पुलिस सुराग नहीं लगा पा रही है, जबकि पीड़ितों के द्वारा थाना में शिकायत दर्ज करा दी गई है। बताया जाता है कि समान थाना क्षेत्र के सामने नाके के पास बाबूलाल साकेत नामक वृद्ध ने साथ तीन युवकों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया है। पीड़ित के द्वारा नामजद शिकायत दर्ज कराई गई है, लेकिन पुलिस अभी तक आरोपियों को पकड़ नहीं पाई है। लूट करने वालों में अतुल सिंह नाम का युवक बताया जाता है, जो अपने दो अन्य साथियों के साथ वारदात को अंजाम दिया है। जबकि रायपुर कर्चुलियान थाना क्षेत्र में कोस्टा में मनगवा निवासी संजीव विश्वकर्मा को आरोपियों ने निशाना बनाया है। बताया जाता है कि फोर व्हीलर वाहन में सवार आधा दर्जन बदमाशों ने लूट की वारदात को अंजाम दिया है। आरोपियों ने नकदी और मोबाइल के साथ जरूरी दस्तावेज छीनकर भाग निकले हैं। उक्त घटना महर्षि स्कूल के पास घटित होना बताया जाता है। क्षेत्र में लगातार लूट चोरी की घटनाओं से आमजन जहां भयभीत हैं, वहीं पुलिस लूट चोरी की घटनाओं का खुलासा नहीं कर पा रही है। ऐसा लगता है कि पुलिस चोर उचक्कों के सामने घुटने टेक दिए हैं। अब देखने वाली बात यह है कि क्षेत्र में हो रही लूट चोरी की घटनाओं पर पुलिस अंकुश लगा पाती है और आरोपी पकड़े जाते हैं, या इसी तरह बदमाश खुली चुनौती देते हुए जिले में भय का वातावरण कायम रखने में सफल रहते हैं।